कि अगर दोस्तों मेरा नाम है दिपांसु कुस्वाहा और मैं अग्रीकल्चर एंग के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्विक स्वागत करता हूं आज हम लोग बात करने वाले हैं अग्रीकल्चरल entomology previous year questions के बारे में यानि की जो आपके बार बार कंप्टीटर एग्जाम में अग्रीकल्चरल एंटमोलोजी से जो भी आपके questions पूछे आते हैं उन questions को मिया यहां पर लेके आये लेके आये यानि की पिछली पर इच्छाओं मैं जो भी आपकी questions आया उन सभी को हम लोग यहां पर डिसकस करने वाले हैं जो की important होंगे आपकी NSC Central Warehouse Corporation और इफको के होने वाले papers के लिए बहुत अच्छे important होने वाले हैं आप सभी के लिए important information यदि अभी तक आपने हमारे official application agriculture in gk को download नहीं किया है तो प्लीज डाउनलोड कर लिजिएगा जहां पर हमारे courses test series study material के साथ साथ ICR के e notes भी provide किये जाएंगे तो download करने की link आपको वीडियो के description box मिल जाएगी वहां से आपको डाउनलोड कर सकते हैं और जो हमारा play store play store पर जाकर के भी आप लोग इसे क्या कर सकते हैं डाउनलोड कर सकते हैं यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल अग्रिकल्चर एंजी के को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सबस्क्राइब कर लिजिए गा और notification bell को प्रेस करना ना भूल है ताकि यहां से आने वाली प्रतेग वीडियो की कि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकी कि यदि आप लोग प्रप्रेशन कर रहे हैं इफको एजीटी यानि की एग्रिकल्चर ग्रेजूएट ट्रैनी एग्जाम की वाप सभी के लिए हमारा प्लेटफॉर्म अग्रिकल्चर एंड जी के लेकर के आया है बहुत ही सा इसमें आप सभी को 250 प्लस वीडियो लेक्टर शमिलने वाले हैं इस्टडी मेटेरियल आपके एग्जाम के लिए इस्टडी मेटेरियल प्रोवाइड कराया जाएगा मौक टेस्ट होंगे जो कि आपके एग्जाम के पैटर में के आधार पर होंगे और साथ ही साथ आपको जो previous year के questions paper होंगे वो भी यहाँ पर आपको provide कराये जाएंगे ठीक है अब यदि आप लोग इस मेंस के exam को clear करते हैं तो यहाँ पर आपको interview guidance program भी कराया जाएगा इसकी जो करना चाहते हैं इस exam को crack करना चाहते हैं अभी पर्चस कीजिए पर्चस करने की लिंक आपको वीडियो के description box मिल जाएगी वहां से आप लोग इसे purchase कर सकते हैं और जो हमारा official application है वहां पर जाकर के भी आप लोग इसे purchase कर सकते हैं और जो यहां पर website दिए अग्री कल्चर जी के डॉटन वहां पर जाकर के आप इसे login कर सकते हैं ठीक है किलियर है आगे बढ़ा जाए देखिए बात करते हैं questions के बारे में कुस्चन देखिए क्या पूंचा गया question पूंचा गया another name for an insect walking leg is यानि की जो आपके walking type legs होते हैं यहां पर जितने भी लोग जड़े हैं फ्लीज एक बार सैसंत्र को लायक करने और ज्यादा से जादा लोगों तक इससे चैर करें ज्यादा से ज्यादा लोगों तब यसे बार करें ताकि ज्यादा से ज्यादा मीडिया प्लेटफोर्म पर ठीक है बस इतना काम कर देना है सभी लोग जोड़ जा यह ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ियेगा देखिए कुष्चन यहां पर पूंचा गया कि एनदर नेम और इंसेक वाकिंग लैग जो आपके वाकिंग लैग होते हैं उनमें से इंस अनका इनदर नाम क्या होता है तो देखिएगा यहां पर हम आपको कुछ चीज़ें बता.. देते हैं कि जैयसे जो आपके शाल्टा टॉरियल प्रकार के जो आपके लैग होते हैं वो किस्में पाय जाते हैं वो आपके जो जंपिंग जुँझ जो करते हैं फिर उनको डिक करने के बाद फिर वहीं पर एग लेंग करते हैं ठीक है तो नमें कैसे पाई जाते हैं फैजोरियल प्रकार के और जो सुमिंग करते हैं तैरते हैं उनमें ने टाटोरियल प्रकार के क्या पाई जाते हैं लैग पाई जाते हैं और यदी बात करें कर ज लैंग टॉड्हीं ईंटों नहीं और में आपके पॉल्न पर क्सिरीव तायब होता है जो उनने क्या हनीभी होती है पलीउट किॉल्ट कहन boris याई जाती है जिसे हम लोग यदि लेग से कुस्चन पूछा जाएगा तो इसके बाहर नहीं आएगा लेग आप लोग जानते होंगे इंसेक्ट में जो लेग होते हैं उसके कितने प्रकार होते हैं देखिए सबसे उपर वाला जो पोर्शन होता है अपर उसे हम लोग कॉगजा कहते हैं कॉगजा के नीच नीचे जो लगा होता है उसी हम क्या क्या के ते है प्रीट और सस्क कहते हैं क्या क्या कहते हैं और के बारे में बात हो गई आत्सक्ष चन का राइट अंसर क्या होगा देखिए इस कुस्टिन का जो राइट अंसर होगा ऑप्शन सी दा राइट अंसर जो आपके वाकिन टाइप लैग होते हैं वह आपके कर्जोरियल या फिर हम लोग को एंबू लेटरी भी कह सकते हैं ठीक है ड कलूयर है अगले कुश्टिन कें और मूव करते हैं कुश्चन पूचा गया कि आपका कर bst मुर्कर हनीबी से जानते हैं किसके नाम से एपस डॉर साटा के नाम से जानते हैं ठीक है और उसके अलावा जो वरकर होते हैं उनका कार होता है जो वरकर होते हैं उनका कार होता है पॉलन को क्लेक्ट करना क्या करना और जो ड्रोन होते हैं उनका कार होता है मैथन क्रिया करना या कह सकते हैं कि क्या करना reproduction करना ठीक है यह आपके जो ड्रॉन होते हैं वो रॉक == के साथ जो QU thế है उसके साथ एक बार नुप्चिल फ्लाइट लेते हैं जिसके करण वहाँ पर यह records object करते हैं अपने जीवनकाल में चिर्फ एक बार ही reproduction करते हैं क्या करते हैं सिर्फ ऑप रेपर पूर्डक्शन करते हैं और उसके बाद इन्हें पनी जानगवानी पढ़ती हैं अब जो आपकी वर्कर हनी वी?? होती हैं उनिमें उनकी क्लोनी में वर्कर अनी वी में पाए जाते हैं और ऐस्ट्रायलीज ही मिल सभी अंसर होगा वो आपका होना चाहिए क्योंकि जो वरकर हनी भी होती है वो सभी इन में से सभी प्रकार की होती है पहली बात तो वो इस्ट्रायल होती है दूसरी उनकी जो मदर होती है वो समान होती है और तीसरा यह सभी कैसी होती है डिपलाइड होती है तो यहां पर आपका र of the above होगा ठीक है किलियर है यहां पर कुछ आपकी इस्पसीज दी गई है जैसा कि आपको पता होगा एपस डॉर साटा साइन्टिफिक नेम होता है रॉक भी का और ये जो है आपकी कैसी होती है नेचर मैं फैरोसियस होती है थोड़ी से गुसैल होती है कैसी होती है जो रॉक टॉड़ा सा इसे पालना कैसा होता है अब चुंकि गुसैल होती है पैरोसियास ने चर की होती है इसलिए इसकी रियरिंग करना हमें थोड़ा सा कैसा लगता है थोड़ा सा जा ता होता है और firm की बात करते हैं तो ये आपकी ऑंदियन होती है जो की बैस्ट एंड मोस्ट you left for इसकी सबसे ज़्यादा हम लोग क्या करते हैं रियरिंग करते हैं एपस फ्लॉरिया द्वार फे या फिर इसी को हम लोग लिटल भी या छोटी मधुमख्य के नाम से जानते हैं यह आपकी एवाइड़ ड्यू टू लो इल्ड क्योंकि इसका जो हनी प्रक्षन होता है बहुत क है एंपसे महेली फेरा की बात करते हैं तो नगेक्र के धुर्स मेली फेरा होता है वह आपकी यूरोपीएड भी होती है यूरोपीन भी इसकी सबसे ज्यादा हाइड हुद होती है यूरोपीन भी का होता है और इसका जो साइन्टिolen ama ко किया होता है EPS MLEI PYRA क्या होता है EPS MLEI PYRA IS THE SCIENTIFIC NAME ठीक है सभी लोग बता रहा है यहां पर सभी के ANSWER RIGHT क्या होगा ALL IS THE RIGHT ANSWER यानि की OPTION D IS THE RIGHT ANSWER ठीक है अगले कुस्चिन क्यों कर थे हैं कुस्चिन देखिए पूंचा गया फैमली ऑफ दी ड्रो सिचा मैंजी फेरा जो आपका ड्रो सिचा मैंजी फेरा होता है उसकी फैमली क्या होती है यहां पर बताया गया कॉक्सिडी या फिर आपकी एलूरो डिडी या फिर आपकी पाईरे लिडी तो इसकी जो फैमली होती है वो क्या होती है देखिए कुछ फैमिली हम आपको बता देते हैं जैसे जो आपकी एफिडिडी फैमिली होती है उससे आपका जो मस्टर्ड एफिड होता है क्या होता है मस्टर्ड एफिड होता है वो यहां से यहां बिलॉंग करता है किसे एफिडी फैमिली से और जो फैमिली कैन वाइट फ्लाई होती है एल्यूरो लोबस बेरो डेंस जिसे हम लोग कहते हैं वो भी आपकी एल्यूरो डिडी फैमिली से बिलोंग करती है और यदि हम लोग बात करते हैं कॉक्सिडी की तो कॉक्सिडी में आपका मैंगो मियली बग आता है क्या आता है मैंगो मियली बग वो आपका example होता है किसका oxidi family से belong करता है और यदि बात करें ले क्यों फॉरडी जो आपकी लेक्यो फॉरडी family और फॉरडी Pack little the next जो आपका vrat Him phi होता है इसका scientific name urgent for latbike होता है वो ऑपका belong करता है लेए फॉरडी family से ठीक है तो यहाँ पर देखेज जो बात पूछी गई जो कोस्चन पूचा गया वो यह है कि right मेंजी फेरा है वो किस फैमिली से बिलॉंग करता है तो वह बिलॉंग करता है आपका कॉक्सिडी फैमिली से किस से वह आपका कॉक्सिडी फैमिली से बिलॉंग करता है ठीक है किलियर है यानि कि जो ड्रॉसिचा मेंगी मेंजी फेरा होता है उसका साइंटिफिक नेम होता है यह कौन होता है मैंगो मियली बग आपने सुना होगा मैंगो मियली बग वाइट कलर के होते हैं आपने देखे होंगे जहाँ पर भी आप पतियां होती है पतियों पर यह क्या करते हैं बहुत ज्यादा अपनी लारवल स्टेज को ग्रो करते हैं तो यह मैंगो मियली बग जो है किसी का scientific name Drosica Mangi Ferra होता है और यह जो बिलॉंग करता है वह coxidi family से बिलॉंग करता है किस से coxidi family से बिलॉंग करता है सर nsc exam के लिए भी मेरा थन class करागा दीजिए बिलकुल कराएंगे परिसान नहों बस लगातार जुड़े रही है बिल्कुल कराएंगे organo phosphate and carbonate insecticides work by disrupting and insect क्या बताया गया कि ऐसे आपके जो जो इंसेक्टिसाइड होते हैं कौन-कौन से organo phosphate और आपका carbonate दोनों या insect के किस पार्ट को disrupt करते हैं किस पार्ट को करते हैं और आपके इंसेक्टिसाइड होते हैं ये आपके करते हैं नर्वus सिस्टम को नर्वस डिश्टम को आप समझते होंगे जो नर्व होता है नर्व मतलब जोपकी जितनी भी यहां पर यह जैसे इस्कालिटन केह सकते हैं यानि की पूरा जो कंकाल आतंत्र होता है उसमें जो नर्व पाई जातेयbels रुधरमाहिने यहां से आइं जाते हैं उसको यह क्या करता है पूरा आ हेमी प्रटेरा ऑर्डर कंटेंस यानि कि उसमें कौन कौन से पाए जाते हैं यहां पर बताया गयाere सब्सक्रावाग करते हैं कौन कौन से इन बात करें तो कुछ important order हैं उनके बारे में जान लीजिएगा जैसे एफी मेरोपटेरा में फ्लाई इससे बिलोंग करती है उसके लावा ओडोनाटा ड्रेगन फ्लाई का नाम आपने सुना होगा ड्रेगन फ्लाई और आपकी डेंसल फ्लाई यह आपकी ओडोनाटा ओर्डर से बिलोंग क करते हैं यह आपके और तो पटेरा से बिलोंग करते हैं और यदि बात की जाए आई सो पटेरा आई सो पटेरा टर्माइट तर्माइट बिलोंग करती है वही आई सो पटेरा टर्माइट जिसका साइंटिफिक नेम और अटन्टो टर्मिस ओवसस होता है और यह क्या करती है cellulose का पाचन करती है क्या करती है cellulose का पाचन करती है यानि कि जब यह लग जाती है तो फिर बहुत ज्यादा मुश्किल होता है ऐसे छुटाना ठीक है यह जो है टर्माइट होती है हमेशा पूछा जाता है कि टर्माइट को रोकने के लिए हम लोग किस इंसेक्टिसाइड का प्रियोग करते हैं टर्माइट को कंट्रॉल करने के लिए तो हमेशा याद, रखना टर्माइट की हम लोग क्लोरी पैरी पोस का च्षिळका escщее का सबसे अच्छा जो इंसेक्टिसाइड माना जाता ए विक होता है फिर्माइट के लिए क्लोरी पाय्री-.. क्या होता है क्लोरी पारी फॉस होता है अगला जो आपका ओर्डर है उसका नाम है डर्मेप्टेरा डर्मेप्टेरा का जो बिलॉंग करता है इंसेक्ट उसका नाम होता है यर्विग और हेमी पटेरा से बिलॉंग करता है ट्रू बग और इसके अलावा होमोप्टेरा सिकेड स सिकेडस एंड आपके हॉपर्स होते हैं, कोलियोपटेरा से आपके बीटल्स बिलॉंग करते हैं, निूरोपटेरा से आपके लेस विंग बिलॉंग करते हैं, लैपीडॉपटेरा से बटरफलाई और जितने भी आपके मौत होते हैं, बटरफलाई, मौत, वो सभी किस से चलते हैं वही आपके क्या कहलाते हैं नौक्टरन लिंसे कहलाते है और जो डिप्टेरा होती मैं सभी जितनी वह आपकी मख्या order से बिलॉंग करती है और जो आपका mosquito होता है उसमें भी वो किस से बिलॉंग करता है डिप 13 order से बिलॉंग करता है high manoptera से ant wasp और आपकी bees बिलॉंग करती है ठीक है clear है इतनी बात clear है तो जितने भी आपके order थे यहाँ पर आप सभी को उनके example और कौन से order से कौन सा आपका कीट बिलॉंग करता है सायद आपको पता चल गया होगा note कर लेना अच्छे से इस question के right answer के बारे में अदि हम लोग बात करते हैं तो इस question का जो right answer होगा वो होगा bad bugs and stink bugs जो आपका order हेमी पटेरा होता है उससे जो बिलॉंग करते हैं वो क्या होते हैं बग्स बिलॉंग करते हैं देखिए यहां पर भी लिखा गया जो हेमी पटेरा से को वेरी गुड मॉर्निंग क्लास पर फोकस कीजिए गा देखिये क्या पूचा गया अगला कुस्चन कि विच इस्ट्रक्चर वुड भी फाउंड ओन एन इंसेक्ट प्री टारस बताया गया कि जो आपका इंसेक्ट का लैग होता है उस लैग में हमने अभी आपको बताया था कर देंक होता है कि लैग में कहीब पार्ट होते हैं कौन कौन से पार्ट होते हैं सब्सक्राइब कऊच्वाइब आई देखिए all of these तो नहीं होगा क्योंकि जो केंटर होता है वह आपका कोगजा के नीचे पाया जाता है सेकंड वाला पार्श पॉर्शन होता है और जो प्रीटर्सश होता है वो बिलकुल जस्ट एंड वाला पॉर्शन होता है प्रीटार्स तो यह तो अल आफ दीज और ट्रोकेंटर यह दो तो हट गए अब बचे आपके पास दो अप्शन एक तो आपके पास बचा फरका और दूसरा बचा एमपोडियम तो आपको जानकारी के लिए बता गये कि यह जो आपका प्रीटार्स होता है उस पर पाया जा यहाने वाला जो इस्ट्रक्चर होता है उसे हम लोग क्या कहते है उसे हम लोग एमपोडियम कहते हैं क्या कहते हैं वाला और इसका जो राइत आंसर होगा वो होगा आपका एम पोडियम क्या होगा जी बिलकुल रायिक महाराज एहमदजी बता रहे हैं एंपोडियम बिल्कुल राइट आंसर है देखिए आगे देखते हैं अगले कुश्चन की और मूव करते हैं तो कुश्चन पूछा गया कि विच इस्ट्रक्टर लाइज बिट्वीन दी बक्तल कैविटी एंड दी सेलाई वेरियम यानि कि ऐसा कौन सा पोर्शन होता है सा कौ होता है जो कि विच में पाया जाता है विट्वीन पाया जाता है उस कि ऑस अबार रह आपको बता देते हैं कि जो आपके इंसेक्ट के माउथ पार्ट्स होते हैं उसमें क्या क्या होता है माउथ पार्ट्स में आपका लेब्रम लेबियम मैच्जिब लेजिला मेंडिबल और आपका है लिपोफेरिंग्स होता है ठीक है देखिए जैसा कि यहां पर लिखा गया क्या बताया गया जो आपका लेबरम होता है यह अपर लिप होता है अपर लिप को हम लोग क्या कहते हैं लेबरम कहते हैं और जो लेबियम होता है यह इंसेक्ट का लोवर लिप होता है ठीक है डिबल होता है जैसा का अब को च bronon h Stock या रांगा रा होगा वोटा है और यहां पर यह देखिए आपका labia levy Lточ 이 क्या होता है लैब याल परक्ष आते हैं तो बक्षक्वल जम थय और सालाई वेरियम के बीच में जो आपका इस्ट्रप्र पाया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं हाइपो फेरिंग्स कहते हैं क्या कहते हैं देखिए फेरिंग्स मेंली जो पोर्शन होता है वो आपका फेरिंग्स होता है अब जो फेरिंग्स होते हैं वो भी दो भागाओं बटे हुए होते हैं एक आपका हाइपो फेरिंग्स होता है तो जो उप नीचे वाला लूबर पोर्शन होता है उसे हम लोग है यहां पर जू बककल क्योटी और सलाइवरियम के बीच में जो पोर सकता है ऊसे उ rozp मर लूब है यह क्या है है। फोर फेरिंग्स कहते टीर है इतनी बात इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी आगे देखिए अगला कुष्चन क्या पूचा गया अगला कुष्चन क्या पूचा गया विख्ये कुष्चन बताया गया कि which hormone would not be found in adult insect जो आपका adult insect होता है उसमें कौन सा हार्मॉन नहीं पाया जाता है उसमें कौन सा हार्मॉन नहीं पाया जाता है option दिये गए brain हार्मॉन जुवेनायल हार्मॉन और आपका eclosion हार्मॉन या फिर all of these इसका right answer क्या होगा सभी लोग comment section में एक बार type करके बताइए जितने भी लोग जुड़े हैं सभी लोग कमेंट सेक्शन में एक बार टाइप करके बताईएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा देखिए बताया गया कि विच हार्मॉन इनमें से कौन सा हार्मॉन वुड नोट भी फाउंड इन एडल्ट इंसेक्ट में नहीं पाया जाता तो वह जो आपका हार्मॉन होगा वो कौन सा होगा वह आपका all of these एडल्ट में नहीं पाया जाते यह कहां पर पर पाय स्टेज पर हार्मोन होता है इसका पूरा नाम ptth का पूरा नाम प्रो थोरैसिक ट्रॉपिक हार्मोन होता है जो की ब्रेन में पाया जाता है किसके इंसेक्ट के ब्रेन में पाया जाता है क्या पाया जाता है इंसेक्ट के ब्रेन में पाया जाता है और हम आपको एक बात बताते हैं आपने मर्गोसा पढ़ा होगा जिसे हम लोग हिंदी में नीम कहते हैं जिसका scientific name मर्गोसा इंडिका होता है तो इससे जो बनाया जाने वाला बायो पेष्टिसाइड होता है उसे हम लोग अजया-डिक्तिन कहते हैं इसमें सबसे ज़्यादा गुड पाये जाते हैं और सधी गुड पाये जाते हैं लेकिन सिर्फ एक ही side effect होता है कि यह जो नीम होता है मरगोसा होता है वो सिर्फ और सिर्फ PTT आग्च हार्मोन यानि की इनसेक्ट के ब्रेन से निकलने वाला जो हार्मॉन होता है सिर्फ उसी को अफेक्ट करता है सिर्फ उसमें ये एक अवगोड़ पाया जाता है बांकि उसमें कोई साइड़ नहीं होता है वह हमारी बॉड़ी के लिए हमेशा इंपॉर्टेंट होता है सिर्फ उसमें एक ही साइड़ फेक्ट होता है और वो क्य कुष्चन की और मूव करते हैं देखिए कुष्चन से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है यदि आप लोग प्रपरेशन कर रहे हैं एनसी एल यानि की नेशनल सीड कॉर्पोरेशन लिम्टेड की तो हमारा प्लेटफॉर्म आप सभी के लिए लेकर आया है टेस्ट सिरीज जिस टेस्ट सिरीज में आपको मिलने वाले हैं 20 प्लस सब्जेक्ट वाइस टेस्ट रियल टाइम टेस्ट एक्सपिरियंस और आपके जो एक्जाम से रेलेवेंट कुस्चन होंगे वह आपको यहां पर देखने को मिलेंगे ठीक है साथी साथ यहां पर उसका complete analysis भी मिलेगा 1300 यानि की 1300 प्लस most important mc quiz question होंगे आपके एक्जाम से relevant होंगे जैसा आपके एक्जाम का pattern होता है बस उसी pattern पर आधारेत होंगे ठीक है तो यदि आप लोग अपने selection को ensure करना चाहते हैं तो अभी purchase कीजिए purchase करने की जो इसकी fees है वो मात्र 199 रुपीस रखी गई है कितनी रखी गई है मात्र 199 रुपीस रखी गई है यदि आप भी अपने selection को ensure करना चाहते हैं एक्जाम को crack करना चाहते हैं तो अभी purchase कीजिए purchase करने की link आपको वीडियो के description box मिल जाएगी वहां से आप लोग इसे purchase कर सकते हैं तिक है clear है और आप लोग इसे जो है जो हमारा application है वहां पर जाकर के भी आप लोग इसे purchase कर सकते हैं तिक है हाइपर मेटा मॉर्फोसेश यानि की हाइपर मेटा मॉर्फोसेश का मतलब क्या होता है पहले तो मेटा मॉर्फोसेश समझेगा फिर उसके बाद हाइपर मेटा मॉर्फोसेश समझते हैं तो देखिए मेटा मॉर्फोसेश का मतलब होता है जब कोई इंसेक्ट अपने मेटा मोर्फवासस मेंटा मतलब चैंज मौरसीं मतलब मॉ crimes अम इसी को को हम लोग क्या कहते हैं इसी को हम लोग मैटा मौर फॉसस कहते हैं क्या कहते है इसी को हम लोग मैटा मौर फॉसस कहते है ठीक है किलियर है अब जब कोई इंसेक्ट एक मैटा मौर फॉसस से किसे जब कोई एक एक मेटम और फॉसे से दूसरे मेटम और फॉसे के बीच की जो अवस्था होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं उसे हम लोग इंस्टार कहते हैं क्या कहते हैं इंस्टार कहते हैं और हम आपको एक सबसे बढ़िया बात बताते हैं आपने सांप देखा होगा सांप की कैचली होता है यह वह होता है Duca me equipment अखने अटक वह ओगे सब्सक्राइब किया होता है मैषा आसक अपनी मौर्फोलोजी मैं या करता है चेंजमेंट करता है तो अब देखिए यह तो मिलम है तूछ कहा है संटॉप हाइपर मgiesता VEलया स्थấnवार मटलब बता है ज्यादा और हाइपोक हव अतलबो थय गम pricedrie स numb के अकèce對 और हाइपर का मतलब होता है ज्यादा ठीक है तो जब कोई इंसेक्ट लारवल स्टेज में बहुत ज्यादा इंस्टार से क्या करता है बहुत ज्यादा इंस्टार से गुजरता है तो वही आपका क्या कहलाता है hyper metamorphosis कहलाता है क्या कहलाता है Hyper Metamorphosis कहलाता है तो यहां पर पूच्छा गया कि all species are of order कि उस किस order की सभी स्पसीजों में Hyper Metamorphosis पाया जाता है option भी दिप टेरा मर क्रफ Simone क्ल या फिर तेरा जो इसका ऊडर है उन सभी स्ट्रप्श अप्टेरा और के जितने भी आपके इंसेक्ट्च होते हैं उन सभी When Hyper Metamorphosis पाया जाता है क्या पाया जाता है Hyper Metamorphosis पाया जाता है ठीक है किलियर है अब देखिए अगला पुछा गया कि विच कलर सो हाइली टॉक्सी सिटी अपने इंसेक्टी साइड देखे होंगे इंसेक्टी साइड में पीछे की तरफ जहां पर उसमें इस अधय छो लिखाने के लिए लगाया है कि ऐसा फोल देखता होगा यदि उसके पीछे लाल कलर का। इस प्रकार का खत्रे का निशान बना है लाल कलर का structure आधा जो ट्रेंगल है वो लाल कलर से भरा हुआ है तो वह जो होता है आपका वो कैसा होता है एक्स्ट्रीमली टॉक्सिक होता है यानि कि बहुत ज्यादा टॉक्सिक होता है जब कोई इंसेक्टी साइड का हम लोग छड़काओ करते हैं सायद आपने उसके साइड इफेक्ट भी देखे होंगे कि कई बार क्या होता है यदी वो यदी वो highly toxic होता है तो आपने ऐसा देखा होगा जो उसका इस्प्रे कर रहा है कई बार वो इस्प्रे करते करते बहोसी बहोस हो जाता है बहोसी कि अवस्था में आ जाता है क्योंकि हम लोग क्या करते हैं अप वो हमारे air में atmosphere में कुछ मात्रा में वो मिलता है जब वो मिक्स होता है हम लोग respiration करते हैं जब respiration करते हैं तो कुछ मात्रा में उसके थोड़े से traces ही अंदर जाते हैं और जिसके काड़ क्या होता है हम बेहोस हो जाते हैं वो जो व्यक्ति होता है वो भी इनके द्वार आफेक्ट होता है तो ऐसे इंसेक्टिसाइड जिनके पीछे लाल रंग का इस्ट्रक्चर बना हो लाल रंग से भरा हुआ हो और उस पे एक्स्ट्रीमली टॉक्सिक लिखा हो उससे थोड़ा सा दूर रहे थोड़ा सा अच्छे और यदी जब भी आप ल प्रवकार का कोई साइड फैक्ट कोई भी छटी ना हूँ ठीक है क्लियर है अब देखिए डिगरी ओफ टॉक्सिक ओफ इनसेक्टिसाइड यहां पर यदी आपका हाइली टॉक्सिक होता है तो उस पर यह लो कलर का निशान बना होता है यदी वाइं मॉडरेटली टॉक्सि हिसặc होता है तो उस पर ग्रीन किलर का चिन बना होता है वीघिक कलर सो हइली टॉक्सिक अब आपको पता चली गया होगा कि यहां पर राइट अन्शर्थ क्या होने वाला है highly toxicity होती है कि य襟ैंडिग यलो कलर मैं मैं आपकी highly toxicity होती है एक्स्टीम ली कि यदी बात किजाए त हेलिको वर्पा आर्मी जेरा एग्स आर सबसे पहले तो इस बात को जानिएगा कि जो आपका हेलिको वर्पा आर्मी जेरा होता है वो किस इंसेक्ट का साइंटिफिक नेम होता है आपने अमेरिकन बॉल वर्म सुना है जो अमेरिकन बॉल वर्म होता है अमेरिकन बॉल वर्म होता है उसका साइंटिफिक नेम क्या होता है हेलिको वर्पा आर्मी जेरा होता है तो जो हेलिको वर्पा आर्मी जेरा है वो एग्स देता है कहां पर इन बंचीज अंडर लीफ जो आपके लीफ होती है अंडर लीफ का मतलब होता है जो निचली सताय होत जेते हैं या फिर आपके not visible without lens उनको रोग without lens के नहीं देख सकते हैं या फिर old-shaped and on flower.org sat лет का मतलब यहां पर जो एग हैं उनके बारे मताया आठके एग हैं वो जोत वहाय'll- Hindus clay clay or goυτar देता है फ्लावर पूर्ग पर देता है तो अब देखिएगा इसका जो राइट अंसर होने वाला है वो क्या होगा जब यह हेलीको वर्पा एग्स देता है उखाँ पर आपसे प्रकॉप और प्लाट प्लांट यह किया करता है एक्स देता है अब देखिए अगले कुछिन की और अगला कुछिन पूछा गया रॉजे टुट फ्लावर इस अटैक और जो आपका रोजेत फ्लावर होता है वह किसके अटेक्स से लगता है रोजिट फ्लावर एक प्रकार का डीजीज होता है Łyadis ऐसके पर किसaları प्रकॉप हो जाई आटक हो जाये जिसके कारण यहां यहां पर जिसके कारण जो आपका एटैक है वह ओट जो डीजीज सिम्टम्स घृते हैं वो किसके होते हैं रोजेट फ्लावर के होते हैं तो देखिएगा जैसा कि आपको पता होगा रोजेट फ्लावर जो होता है मेली लगता है किसमें कॉटन में किसमें लगता है कॉटन में लगता है इसके अलावा यह रोज में भी लगता है किसमें लगता है रोज में जो आपका गुलाब होता है उसमें भी लगता है अच्छा होता क्या है bad opening of buds जो buds होते हैं किसी भी plant के जैसे माल लीजिए cotton है cotton में bad opening होती है क्यासी होती है bad opening होती है या फिर जो rose होता है उसमें भी जो buds बनी हुई होती है कलिकाए होती है उनमें bad opening होती है उसी को हम लोग क्या कहते है रोजेट फ्लॉवर कहते है क्लियर है अब यह अटेक करता है किस पर पिंक बॉल वर्म पर अमेरिकन बॉल वर्म और आपका यह रिस हें यहांपर आपका जो राई आंसर होगा नो क्या होगा जो रोसेड फ्लॉवरह होटा एव्या अटए करता है किसके कारड वह आपका डेव and जो डिजीज स्प्टेम्स हैं दो होते हैं आपके किसके का पिंक बॉल्स वर्म के और पिंक बॉल बॉलवर्म होता है इसका सांटिफिक नेम पिक्टीनो-फ़ORा गॉसीप याहा पर जो आपके सभी के राइट आंसर है पंकज पंडे पिंक बॉल वर्म बता है परतीख्छा कुझूर आपकी पिक्टीनो फोरा है बता रहे हैं ठीक चलिए देखिए यहां पर आपका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा पिंक बॉल वर्म इस दाराइट आंसर यानि की जो आपका पिक्टीनो फोरा गौसी पेल्णा होता है कपास की गुलाबी सूरी जिसे हम लोग कहते हैं हिंदी में वही इसका scientific नेम होता है वही इससे क्या करता है अटेक करता है जो कि जिससे जो symptoms होते हैं वो कैसे होते हैं रोजेट फ्लावर के symptoms होते हैं के लिए हैं आगे बढ़ा जाए अगला question देखिए पूछा गया कि आपने आपको वाधर में अपने आपको क्या कर लेता है बचा लेता है अपने आपको अंदर कहीं दबा कर अपने आपको बचा लेता है वो आपका है बर लेते हैं बस यही आपका aesthet Alistaro नूटता है तो यहां पर haba broken यहां पर जो इसका लार्वा होता है वो क्या करता है हाइबर्नेट करता है ठीक है तो इसका राइट अगला कुश्यन पूश्या गया पंपकिन बीटल ले एग जो आपके रैड पंपकिन बीटल होते हैं वह एग्स ले करते हैं यानिकी एग को देते हैं कहाँ अपर साइड पर अपर पोर्शन पर या फिर ओन मिडल पोर्शन ओफ लीफ यानि कि जो पतियां होती है उनके मिडल पोर्शन पर या फिर इंसाइड दी स्टेम स्टेम के अंदर कहां पर देते हैं जो रैड पंपकिन बीटल होते हैं वो एग देते हैं कहां पर इंदी में धसा देते हैं अपने ओवी पोजीशन को वहां पर जगा बनाते हैं और उसके बाद वहीं स्वाइल में क्या करते हैं अपने एग को ले करते हैं क्या करते हैं ठीक है तो इसका राइट आंसर क्या होगा रैड पंपकिन बीटिल एग ले करती है कहां पर इंदी कहां पर करत क्या होता है तो यहां पर एक्जाम ऑप्सन दिये गई एंडोसलफान कार्बो फ्यूरान पोलो या फिर आपका बैस्टॉक्स देखिएगा जो डाया फैंध्यूरान होता है उसका तो ट्रेड नेम ट्रेड नेम का मतलब होता है जिस नाम से मार्केट में जाना जाता है किसी भ अधार पर इसका जो नाम रखा जाता है उसे हम लोग कैमिकल नेम कहते हैं तो अब देखिए इसके जो ट्रेड नेम होते हैं कुछ आपको इंपोर्टन ट्रेड नेम के बारे में यहां पर बताया गया जैसे कि जो एबामेक्टिन होता है इसका ट्रेड नेम वर्टी मेंक हो फिप्रोनिल जो फिप्रोनिल होता है इसका ट्रेडनेम रिजेंट होता है और मेथा मेथा मीडो फोस यह आपका ट्रेडनेम होता है नाइटो फॉल इंसेकटिसाइट ठीक है मिथो मिल किए दि Liver the तो इसका जो होता है Marlin और आपका ठाया mythoxone यह आपका Actara Insecticide और Spinocet का ट्रेडिनेम होता है सक्सिस टू नेचुरा लाइड ठीक है यह इसके क्या होते है इंपॉर्टेंट आपके इंसेक्टी साइड हैं जिनके यहां पर ट्रेड नेम लिखे गए हैं इनको आप सभी को याद रखना है और जो यहां पर कुस्चर पूंचा गया था डाइफ एंतियूरान इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका पोलो क्या होगा पोलो इस दा राइट आंसर और होगा आप नई ऐड्य धी डिडटी के बारे में यहम लोग बात करते हैं तो यह आपका पहली बार कहांपर बनाया गया था लैब भूवर्टिर में 1873 में बनाया गया था कब 1873 में और 1939 में डाक्टर पॉल मुलर किसने डॉक्तर पॉल मुलर ने इसे डिस्कवर किया था DDT also effective in killing insect, insect को kill करने में effective होता है during WWII DDT used to kill mosquito, mosquito को मारता है that spread malaria, जो की जिनके कड क्या, malaria फैलता है and other insect born human disease among civilians and the military after the war DDT was commercialized and accessible to the public the US used and produced million of pound DDT during the mid 90s और 1972 में जो EPA banned the sale of DDT for use on crop क्या, crop के लिए DDT को ban कर दिया गया था यहां पर question पूँचा जाता है कि DDT को ban कब किया गया banned herbicide जो होते, banned insecticide है उनमें जो DDT है उसे कब ban किया गया तो वो ban किया गया 1972 में ठीक है, the use no longer uses DDT but many other countries in the world continues to use to control malaria ठीक है, अब देखिए जो DDT को discover किया था, वो हम लोगों ने कब किया था DDT को discover 1939 में और हमेशा याद रखिएगा library laboratory में पहली बार कम बनाया था, वो बनाया था 1873 में, कम बनाया था 1873 में बनाया गया और यह आपका discover 1939 में हो, clear है, आगे बात करते हैं, the origin of foregut is, जो आपका origin होता है, origin of foregut, foregut का मतलब क्या होता है, समझेगा जो आपका insect होता है, उसमें gut के कई भाग होते हैं, जैसे आपका पहला, आपका foregut, midgut और hindgut, जैसे insect होता है, इस प्रकार से उसका भाग बटा हुआ होता है, यह, इस प्रकार से यह आगे वाला portion होता है, इसे हम लोग foregut कहते हैं, और यह वाला जो beach वाला portion होता है, इसे हम लोग midgut कहते हैं, यह digestive system जो होता है, उसके भाग होते है, foregut, midgut और आपका hindgut, क्या होता है, hindgut, तीन भागों में यह बटा होता है, hindgut पीछे वाला portion होता है, foregut आगे वाला portion होता है, और जो beach वाला portion होता है, उसे हम लोग midgut के नाम से जानते हैं, क्या है, उसे हम लोग midgut के नाम से जानते हैं, तो question पूछा गया, the origin of foregut, जो foregut का origin होता है, वो कहां पर होता है, एक्टोडर्मल में या फिर आपका मीजोडर्मल या फिर आपका एंडोडर्मल या फिर आपका नन ओफ दीज तो फोर गट का जो और जिन होता है वो कहां पर होता है वो आपका एक्टोडर्मल होता है कैसा होता एक्टोडर्मल होता है एक्टो मतलब बाहर की ओर डर्म मतलब तो अच्छा तो फोर गट का जो ओरज होता है वो कहां पर होता है एक्टो आपका कौंसा होता है जैसा कि यहाँ पर बताया गया डिस्डरकस या अफिर आपका प्रिक्टी नुफ ओरा या तिर की आपका इय्या फिर्टी आपका आम से whitefly के नाम से जानते हैं इसका right answer क्या होगा जल से जल सभी लोग comment section में बताइगा इसका right answer क्या होगा देखिए which of the following cotton paste belong to family pyzero corody इसका right answer क्या होगा जो आपका dish circus होता है वो belonging करता है किससे pyrocordi family's it belong करता है किस से पाइरो कोरडी फैमली से बिलॉइंग करता है कि लिए है आगे देखिएगा नौजल यूज़ फॉर प्रोडूसिंग मिस्ट इज यानि कि ऐसे नौजल के बारे में बताईए जो यूज किया जाता है निस्ट प्रोडूस करने के लिए लिए मिष्ट का मतलब हो होता है कि ऐसी बूने पानी या स्प्रिंकलर जो हम लोग करते हैं तो मिस्ट का मतलब होता है ऐसा फबारा ऐसा स्प्रिंकलर जो की जो वह बूंद का पार्टिकल साइज है जो आकार है वह हवा के साथ मूव करता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं मिस्ट कहते हैं क्या कहते हैं म वो जैसे ही aeration होता है wind flow होता है उसके साथ ही ये कुछ दूरी तक wind के साथ ही बहता चला जाता है वही आपका mist होता है इसका जो size होता है वो 0.005 से भी कम होता है ठीक है तो ऐसे आपके जो nozzle होते हैं nozzle का मतलब हम लोग sprinkler के लिए आगे जो nozzle लगा होता है जहां से ये जो आपक insecticide या pesticide होता है जिसको हम लोग sprinkle करते हैं जिसको हम लोग क्या करते हैं बाहर निकालते हैं वह आपका nozzle वाला portion होता है तो उसको mist को produce करने के लिए हम लोग किस nozzle का प्रियोग करते हैं किस nozzle का हम लोग यहां पर प्रियोग करते हैं तो हमेशा याद रखिएगा कि जो आपके rotary audience जैसा कि यहां पर आपके लिए लगा गए कुछ अलग अलग प्रकार के यहां पर नौज गाए गए यह देख लीजिए गा कि इस प्रकार के नौज size में जब हमें sprinkler को गिरवाना होता है जब हमें इस प्रेकरना होता है तो फिर हम लोग रोटरी energy nozzle का प्रियोग करते हैं इसका rotary energy nozzle का प्रियोग करते इक यह क्लियर है आगे बढ़ा जाए अगले Question की और मुव करते हैं तो question पूछा गया कि bacilli student genesis is most effective एट पिएच जो आपका बैसिलस थ्यूरेंजेंसिस होता है जिसे हम लोग जिसे हम लोग जो आपका बैसिलस थ्यूरेंजेंसिस है यह थ्यूरेंजिया नामक इस्थान पर पाया गया था कहां पर थ्यूरेंजिया नामक इस्थान पर पाया गया था तो इसी लिए इसका नाम ह पर effective होता है तो यह effective होता है हम आपको जानकारी के लिए बता दें कि 9-10 pH मान पर effective होता है 9-10 pH मान पर क्योंता है इसी से हमारे जो आपका baseless thuringiensis bacteria यापका एक soil bacteria होता है इससे हमने क्या किया था इसके cry 1 एसी नामक जीन को निकाल करके cotton में हमने क्या कर दिया उसको इंसर्ट करा दिया जिससे अब यह जो आपका प्रिक्टीनो फॉरागोसी पेला है उससे यह क्या हो गया रसिस्टेंस हो गया तो यहां पर जो आपका most effective pH है वह आपका कितना होता है 9 to 10 होता है आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए important information है यदि आप लोग preparation कर रहे हैं CWC यानि आपका Central Warehousing Corporation Corporation की तो हमारा platform आप सभी के लिए लेकर आया है टेस्ट सीरीज जिस टेस्ट सीरीज में आपको सब्जेक्ट वाइज मौक टेस्ट प्रवाइड कराये जाएंगे यहां पर आपको जो मौक टेस्ट मिलेंगे जब आप उनको देंगे तो आपको ऐसा लगेगा रियल टाइम टेस्ट एक्सपिरियंस होगा मोश्ट रेलेवेंट कुस्चन होंगे आप से आपके एक्जाम से रेलेवेंट कुस्चन होंगे जैसा आपका एक्जाम का पैटर्न होता है उसी एक्जाम के पैटर्न पर आधारित यहां पर आपको कुस्चन दिये जाएंगे इ आपकी 399 रुपीस रखी गई है यदि आप लोग अपने सेलेक्षन को एंसे और करना चाहते हैं यदि आप लोग अपने इस पेपर को क्रेक करना चाहते हैं तो अभी आप लोग इसे परचेस कीजीए परचेस करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्सन बॉक्स मिल ज जाए आगे देखियेगा अगले कोस्च्चन की और मूप करते हैं तो अगला कोस्चन पूछा घया की इंसेक्ट विचार एक्तिव इंदी डूटी टाइम आर काल्ड पूछा गया कि ऐसे इंसेक्ट के बारे में बताईए जो इंसेक्ट क्या करता है डे टाइम में एक्टिव रहते हैं एक्टिव होते हैं डे टाइम में उन्हें हम लोग क्या कहते हैं option दिएगा है nocturnal, durnal, crepsicular या फिर आपका none of the above तो यहां पर आपका right answer क्या होगा right answer क्या होगा देखिएगा insects which are active in the daytime तीन प्रकार की होते हैं nocturnal, durnal और आपके crepsicular nocturnal का मतलब होता है ऐसे इंसेक्ट जो कि क्या करते हैं रात्री यानि कि night में active होते हैं कब night में active होते हैं वह आपके nocturnal यानि कि hindi में कहें तो रात्री चर कीट कहलाते हैं डियूरनल मतलब दिन चर जिसे हम लोग कह सकते हैं तो जो आपके daytime में active होते हैं कि दे टाइम में active होते हैं वह आपके duernal कहलाते हैं और ऐसे इंसेक्ट जो साम के समय यानि कि evening में कब evening में है चैसे आठ बजे तक शे बजे से लेकर के आठ बजे तक एक्टिव होते हैं वह आपके क्या कहलाते हैं क्रेपसी कुलर इंसेक्ट कहलाते हैं क्या कहलाते हैं क्रेपसी कुलर इंसेक्ट कहलाते हैं ठीक है क्लियर है अच्छा अब देख लीजिए का जैसे नॉक्टर्नल किया हम लोग बात करें तो हमने आपको बताया था जितने भी मौत होते हैं और आपका जो कॉक्रोच होता है साइद आपने देखा होगा कॉक्रोच जो होता है वह मेंली कैसा होता है नोक्टर्नल होता है पैरी प्लैनेटा अमेरिकाना साइंटिफिक नेम होता है वह आपका कैसा होत होता है nocturnal होता है बाद की आपके दियूरंल में जैसे आपको पता ही होगा जितने भी आपकेटर पिल्र सोते हैं वो तिफिक कैसे वोटे डियूरं होते हैं ठीक हैं क्लियर है आगे देखिएगा आगे हम लो बात करते हैं यहां पर जो राइट अंसर होगागे टाइम में जो आपके एक्टेव होते हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं ठीक है ठीक है क्लियर है थ्री मेन पार्ट्स आफ एंटिनी एंटिनी के जो थ्री मेन पार्ट्स होते हैं वह आपके क्या कहलाते हैं देखिए थ्री मेन पार्ट्स आफ एंट्री वह आपके क्या क्या हो होते हैं स्कैप पैडिक जो आपका फ्लेजिलम होता है और आपका पैडिसल होता है और आपका स्कैप होता है वो मेन पार्ट होते हैं स्कैप पैडिसल और आपका फ्लेजिलम यह मेन पार्ट होते हैं किसके एंटिनी के अब देखिए कुछ चीज़ा हम आपको और इसी में प्रकार की एंटनी में पाई जाती है फिली फॉर्म प्रकार की एंटनी को अक्रोच में पाई जाती है जैनिकुलेट प्रकार की एंटनी बी में पाई जाती है लेमिलेट प्रकार की एंटनी स्केरब बीटल में पाई जाती है और प्रकार की जो in यह वह आपकी fire fly में पाई जाती है किसे पाई जाती है तो इसका जो right answer होगा three main part of एंटनी जैसा कि यहां पर लिखा गया इसका पैडिसल और आपका फ्लैजिलम होता है इसका राइट आंसर क्या होगा option A is the right answer क्या होगा option A is the right answer ठीक है clear है यानि कि यदी एंटनी से question आएगा तो इसके बाहर question आपका नहीं जाएगा इसके बाहर आपका question नहीं जाएगा दॉओक इंस रेंस एज यानि कि प्लान्ट की उस एबिल्टी के बारे मिदाइए जो की बहुत less damage होती है जिससे हमें क्या होती लैस डेमेज होती यह insect को वै क्या होता है टॉलरेंस या पेश्ट Holy and jpa plant resistance या पिर आपकाセ सिस्टेंस होता है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा देखिए और सिस्टेंस का मतलब क्या होता है प्रत्रोधी क्या प्रतिरोधी वह उससे क्या हो जाती है उसके प्रति वह प्रतिरोधी हो जाती है उसके अगेंस्ट कारती है 250 आपने जानते हैं उपनी बतीरोध जिसे हम लोग कहते है इलेक्रीसिटीमे पढ़ाया जाता है झालू जो अपको फिजिक वह पढ़ाया जाता है RESISTANCE दया निकी प्रतिरोध, अपोजिट में कार करता है क्या करता है उसके अपोजिट कार करता है और सहन सीलता का मतलब यह होता है कि आप जैसे मान लीजिए किसी भी बच्चे को यदि आप लोग एक तमाचा मार देते हैं वो एक दिन तो उसे थोड़ा लगता है दो दिन मारते हैं फिर उसे थोड़ा कम हो जाएगा बिल्कुल tolerance हो जाएगा वो ऐसे करेगा गाल और आपका तो यह है क्या हो एक हो जाते हैं कि यह उसके लिए वह सहन सीलता हो जाती क्यों कि यहां हम करना है तो फिर यह यह ऐसे गाल कर देता है लीजिए मार यह तो यह चीज क्या होती है सहन सीलता होती है तो ऐसे अबिलिटी को हम लोग क्या कहते हैं tolerance कहते हैं क्या कहते हैं tolerance कहते हैं वही आपका क्या कहलाता है यहां पर tolerance कहलाता है इसका right answer क्या होगा इसका right answer जो होगा वो होगा tolerance क्या होगा tolerance is the right answer अब देखिए अगला question पूछा गया कि example of monophagus insect is देखिए मॉनो फेगस इंसेक्ट का मतलब क्या होता है सबसे पहले इस बात को समझ लेते हैं कि जो आपका मॉनो फेगस इंसेक्ट होता है वो होता हिया है देखिए इसको फीड करने वाला यानि कि जब कोई इंसेक्ट पेस्ट सिर्फ और सिर्फ किसी भी प्लांट की सिंगल इस्पीसीज पर अटेक करता है ऐसे इंसेक्ट पेस्ट आपके क्या कहलाते हैं क्या कहलाते हैं जो आपका मॉनोफेगस का एक्जांपल होता है वह क्या होता है वह आपका मॉनोफेगस पेस्ट होता है जो कि सिर्फ और सिर्फ किसको खाता है सिर्फ और सिर्फ आपका मलबेरी पर अटेक करता है किस पर मलबेरी पर अटेक करता है और अगला आता है आपका ओलिगोफेगस oligophagus oligophagus का जो होते हैं वो दो या दो इस्पीसीज पर लगभग कम से कम दो इस्पीसीज पर अटेक करते हैं प्लांट की वह आपके क्या कहलाते हैं वह आपके oligophagus इंसेक्ट कहलाते हैं क्या कहलाते हैं और जो poly phagus इंसेक्ट होते हैं वह इंसेक्ट जो दो या दो से अधिक यानि की more than two species more than two species वह अटेक करते हैं दो या दो से अधिक इस्पीसीज पर वह आपके poly phagus insect कहलाते हैं हैं क्या कहलाते हैं poly phagus insect कहलाते हैं तो इसका जो right answer होगा monofagus insect का जो right answer होगा वो क्या होगा none of the क्या होगा none of the above क्योंकि जो helico maker florappa染 उराchas آंट और green lace ring यह सभी कैसे होते हैं यह सभी poly phagus insect CT होटे जा होते हैं पॉलीफेगस इंसेक्ट होते हैं अगला कुस्चन पूछा गया कि हाउस फ्लाइब माउथ पार्ट जो आपके हाउस फ्लाइब होती है वो उसमें किस प्रकार के माउथ पार्ट पाए जाते हैं तो देखिए हम आपको जानकारी के लिए बता दें कि चिविंग टाइब के हाउस फ्लाइब और साइफनिंग में पाए जाते हैं इस पॉंजिंग टाइब के आपके हाउस फ्लाइब में पाए जाते हैं और साइफनिंग प्रकार के फ्लिया में पाए जाते हैं चिविंग और लैपिंग टाइब के जो माउथ पार्ट होते हैं वो आपके हनी भी में में पाइजाते हैं honey be man path birthday है तो housefly have mouthparts house fly होती है इसमें जो आपके mouthparts πाइजाते हैं वो कैसे होते हैं वो आपके sponging टाइप के होते हैं जैसा कि यहां पर लिखा लगा स्पोंचे वाउस اللट तो इस पला इस प्लाई में आपके कैसे पाइजाते हैं पॉंजिन टाइप के माउथ पार्ट्स पाए जाते हैं किलियर है आगे देखिएगा अगला कुश्चन पूंचा गया दा कंसंट्रेशन ओफ जुवेनायल हार्मॉन हाई तो आपका कंसंट्रेशन होता है जुवेनायल हार्मॉन का किस स्टेज पर सबसे ज्यादा होता है किस स्टेज पर जुवेनायल हार्मॉन का कंसंट्रेशन सबसे ज्यादा होता है तो इसका राइट आंसर क्या होगा देखिएगा इसका जो आपका राइट आंसर होगा वह मेंली होता है जब जुवेनायल हार्मॉन लारवल स्टेज पर जब कोई इंसेक्ट होता है तो उसका सबसे ज़्यादा अफेक्ट या सबसे ज़्यादा कंसेंट्रेशन कहां पर होता है वो आपका लारवल स्टेज पर ही होता है किस पर होता है लारवल स्टेज पर ही होता कि लिएर है अगला आता है आपका all members are parasitic in nature in the insect order जो आपके parasitic in nature ऐसे सभी member जो की nature में parasitic होते हैं in the insect order वो किस order से belong करते हैं वो किस order से belong करते हैं ऐसे insect जो की कैसे होते हैं parasitic nature के होते हैं उसके सभी members किस और से बिलॉंग करते हैं तो वह बिलॉंग करते हैं आपके स्ट्रेप्सी प्टेरा किस और से स्ट्रेप्सी प्टेरा ओर से बिलॉंग करते हैं और साइध हमने आपको एक बात और बताई थी कि जितने भी आपके स्ट्रेप्सी प्टेरा ओर्डर के आपके जो इंसेक्ट किस्ट होते हैं उनमें ईनमें हैइपर मेटा मॉरफोसिस भी पाई जाती है क्या मेटा मॉर्फोस भी पाई जाती है ठीक है क्लीर है दौन टर्म याद रहेंगे इसी अवाटो PSY टेरा जो आपके ओर्डर जो इन्सेक्टंप को थोते जो मेंबर होते हैं उनमें hypermetamorphosis पाया जाता है और दूसरी बात उनकी larval stage में सबसे ज़्यादा जुवे नायल हार्मोन पाया जाता है जुवे नायल हार्मोन का concentration होता है और अगला देखिए question पूछा गया कि bunchy top in sugar can is found due to sugar can में जो bunchy top होता है वो किसके कारण पाया जाता है वो किसके कारण पाया जाता है top borer stem borer root borer या फिर आपका गुर्दासपुर borer के द्वारा तो यहां पर जो आपका right answer होगा वो क्या होगा जो उसका right answer होगा bunchy top in sugar can is found due to वो आपका top borer के द्वारा होता है bunchy top एक disease होता है जो कि top borer के द्वारा किसमें लगता है sugar can में लगता है sugar can का याद रखिएगा sugar can का सबसे खतरनाग जो आपका सबसे most important insect paste होता है उसका नाम क्या होता है पायरिल्ला पर्फ्यूसिल्ला होता है क्या होता है पायरिल्ला पर्फ्यूसिल्ला होता है इसको याद रख लेना question यहां से आपके पूछे जाते है से केंडरी पत्व का मतलब क्या होता है अीजट होता है कर देंश कर देते हैं वह तो आपके primary इंसेक्ट से कहलते है और secondary इंसेक्ट का मतलब होता है कि जह दैमज ग्रेन को affect करते यानि कि कहा जाए तो primary वो जो fresh grain को attack करते हैं और पूरे जो seed coat होता है इसको छोड़ देते हैं बागी अंदर अंदर के पूरे portion को खा जाते हैं ठीक है अच्छा secondary paste वो paste होते हैं जो damage grain पर attack करते हैं जो कि पहले एक बार attack हो चुका होता है उन पर या attack करते हैं वह paste आपके secondary paste कहलाते हैं सुधीर कुमार जी पायरिल्ला परपूसिल्ला बता रहे हैं दिलकुल right answer है वो आपका सुगर कहनका था इसका राइड पार जाई पता होगा नहीं होगा, इसका right answer होगा, red floor beetle is the right answer, जो आपका destructive insect paste की अधी हम लोग बात करते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, किया बोलते हैं डी आई पी ए देखिए डीपा कहते हैं ये आपका किस 1914 में कब हुआ था 1914 में इसे पास किया गया था तो इसका जो आपका राइट आंथर होगा देखिए कुछ आपको चीज़ें बता देते हैं जैसे 1912 में प्लांट क्वारेंटाइन एक्ट पास हुआ था 1914 में डिस्ट्रक्टिव इंसर्ट एंड पेस्ट एक्ट दीपा लागू किया गया था 1916 में इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टिटूट एट देहरादूल और आपका 1925 में इंडियन लेक रिसर्च इंस्टिटूट इस इंटमोलाजी डिवीजन एट आई याराई न्यू दिलही में और 1949 में लोकस्ट वार्मिंग और्गनाइजेशन वार्मिंग और्गनाइजेशन इस्टेबलिस किया गया 1945 में डारेक्ट रेट और प्लांट प्रोटेक्शन कॉरेंटाइन एंड इस्टोरेज डिपीपी क्य वेस जिसे हम लोग कहते हैं और अगला आता है 1900 1969 में सेंट्रल इंसेक्टी साइड एक्ट पास किया गया तो यह आपके कुछ मेन क्या थे कुछ आपकी डेट इस थी जिनको आप लोग याद करके रखना है इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा 1914 is the right answer क्या होगा 1914 is the right answer ठीक है आगे देखिएगा आगे बढ़ते हैं अगला कुस्चन पूछा गया कि डारेक्ट रेट औफ प्लांट प्रोटेक्शन क्वारेंटाइन एंड इस्टोरेर यानि कि DPPQS वाज established in 1946 with headquarter act जो आपका 1946 में जिसका establishment हुआ था DPPQS का उसका headquarter कहां पर इस्थित है तो साइद आपको पता होगा इसका जो headquarter है वो फरीदाबाद हर्याडा में इस्थित है कहां पर फरीदाबाद हर्याडा में इस्थित है DPPQS का जो headquarter है वो फरीदाबाद हर्याडा में इस्थित क्लियर है जो आपका DPPQS इसमें आपके प्लांट प्रोटेक्शन जो एडवाजर होते हैं वो यहां पर क्या करते हैं यहां किसी भी प्रकार के वीड sieg या फिर insect का या फिर किसी भी टाइघ देखते है तो उसके हम लोग क्यान्टायन करके रखते हैं यह जो है उसको रुड़ करने की अंतर्गत ही जिसे जो कि श्रमाहं कार करती है ठीक है एंटर कैलरी सेगमेंट इस रिलेटेड टूधी जो आपका इंटर कैलरी सेगमेंट होता है वो रिलेटेड होता है किस से थोरेक्स से या फिर आपका सिफेलो थोरेक्स से या फिर आपका एब्डोमेंड से या फिर आपका हैड से तो देखिए एक हैड से फेलो थोरेक्स अप्डूमन या फिर थोरेक्स सी तो आपको हम बता ह réfag कि बता है दो इंटरकेलरी सेगमेंट हो consistency रिलेटेड होता है है question related होता है जैसा की आपको यहां पर दिख रहा होगा जो हैं इंस में six segment지만 होते हैं पहला पहला आपका एंट्रल ऐक्टर तों इंटर कैलरी जो आपको यहां पर दिख रहा है एंटर कैलरी जो यह वाला segment दिख हाए यह वाला तीसरा वाला जो viams यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा इतना पॉर्षन इसी को हम लोग क्या कहते हैं इतने पॉर्षन को हम लोग enter calorie portion कहते हैं तो ये जो आपका िंटर- precisamente होता है यह किस से related होता है यह related होता है आपका- हैड़ से related होता है आपका होता है तो इसमें आपका है अव्या होता है phase between and zhp और मेंडी भु क्यलरी और आपका दे स्वादर शाया जाता है किस में आपके हैड मैं दीक है क्लियर है आगे बढ़ा जाए अगला कुश्चन पूछा गया कि दा साउंड प्रोड्यूसिंग और गन्स इन इंसेक्ट इस काल्ड जो आपके साउंड प्रोड्यूसिंग और गन्स होते हैं वो कौन-कौन से होते होने हम लोग क्या कहते हैं इपी फैराइंग जील और गन या या थे आपका चले लाइंग और प्रोड्यूसिंग का मतलब होता है जिसमें प्रोड्यूस इसे आप ने देखा हूगा क्रिकेट जो होता है जिससे हम लोग जीणुर कहते हैं जो क्रिकेट होता है है जो क्रिकेट होता है जींगुर उसे आपने देखा होगा जब रात्री में लगभग साम के समय आपने एक आवाज देखी होगी सींग की आवाज आती है वो आवाज किसकी आती है वो आवाज आती है जो क्रिकेट होता है वो अपने पंजों को पैरों को इस प्रकार से रगड़ता क्या करता है उसी की आवाज होती है जैसा की आपने जब देखा होगा जहां पर बहुत ज्यादा जाडियां हो वहां पर से आप जब रोड से गुजर रही हो तो बहुत तेज आवाज आती है सिंग की साम के समय रात्त्री में वह यही आवाज यहीं sound producing करते हैं वह अपने जो उनके लेक्स होते हैं उनको ये पन्यों को इस प्रकार से फ्रेक्शन करते हैं इसी कार्ड उनमें क्या होता है उनमें आवा आज आती है तो इसका राइट आंसर क्या होगा all of these is the right answer अगला question पूछा गया juvenile hormone first discovered वाई जो आपका juvenile hormone है उसे पहली बार डिस्कवर किया था किस वैज्यानिक ने इसे डिस्कवर किया था तो वो डिस्कवर किया था आपका वी विगल्स वर्थ नामक वैज्यानिक ने किसने वी विगल्स वर्थ नामक वैज्यानिक ने इसे डिस्कवर किया था किसे जुवे नायल हार्मोन को डिस्कवर किया था और क jumping and beatingंग या ज्यान चेराश्य घ्रोस और घ्रम करना की सबस्टर हाप् क्पार में को सब्सक् alan को सब्सक्राइबа किल्चरल कोецry क कफिर type है यह ने यौनिशनय छाश्य वtt चभिए दम लोग्त कि टीविटिएच बश्विटी आप क्षलाविंग कर देते हैं लंबे समय से ठीक है कैसी दीप लाविंग करते हैं क oversight ब्रैक्टिससमाइ बैक्टिसमाइ जैसे हम रॉप रोटेशन को अपना लेते हैं ठीक है ये आपका क्या होतीक को प्रेक्टिस को मतलब होता है जाल giàuns किसी women के दवारा equipment के दवारे जब हम लोग क्या करते हैं किसी भी insect paste को जैसे मा लीजिए flamthrower हो गया Flam throwing Gibbs के माध्यां से हम लोग क्या करते हैं इंसेक्ट को affect करते हैं तो ये आपका क्या हो या ये आपका एक प्रकार से mechanical method हो गया, physical method का मतलब क्या होता है, जब हम लोग physically उसको treat करते हैं, जैसे physical का मतलब हो गया एक तरीके से, जो आपका hand picking और beating है, hand picking करके हम लोग उसको क्या कर देते हैं, और उसके अलावा जो saving method होता है, चालना, उसमें भी physically हम लोग मौजूद होते हैं, biological का मतलब होता है, biological method कहलाता है, जैसा कि यहां पर आपको दिख रहा होगा, यहां पर लिखा गया, genetic control, genetic control में क्या होता है, select paste, pathogen, resistant, cultivar, variety और strains, ठीक है, cultural control में हम लोग क्या करते हैं, sanitation करते हैं, protocol, training करते हैं, और bio security को अपनाते हैं, इसके अलावा biological control में beneficial organism, insect, bacteria, fungi, nematode के दवारा हम लोग इनक brushing paste, wind, vacuum, ठीक है, behavioral control में हम लोग insect को क्या करते हैं, manipulate करते हैं, किसी भी trap के द्वारा, किसी भी trap के माध्यम से, ठीक है, chemical control में हम लोग क्या करते हैं, यह आपका last resource होता है, जो की chemical control जो होता है, वो mainly किया जाता है, आपका किसके लिए, वो आपका किया जाता है, जब किसी से भी हमें, कोई control नहीं हो पाता है, हमारे insect paste का, तब हम लोग last में क्या करते हैं, chemical control किया जाता, जा किया जाता है, chemical control किया जाता, ठीक है, clear है, तो यहाँ पर जो आपका right answer होगा, वो क्या होगा, mechanical control is the right answer, क्या होगा, mechanical control is the right answer, which crop is grown as a trap crop in tomato for the management of bamecia tabasi इनमेसे कौन सी जो आपकी crop होती है जिसे हम लोग as a trap crop के रूप में tomato में grow करते हैं for the management of bamecia tabasi bamecia tabasi के लिए tomato में हम लोग गरो करते हैं वो आपका कौन सी crop होती है वो आपकी cucumber होती है cucumber crop होती है और देखियेगा cucumber crop को tomato में grow करते है और दूसरी बात हम आपको बताते है red marigold होता है red marigold को भी हम लोग tomato के आसपास लगा देते हैं उसका भी प्रियोग हम लोग as a trap crop ही करते हैं क्या करते हैं as a trap crop ही करते हैं और जो okra और cotton होती है तो cotton को बचाने के लिए हम लोग ओक्रा का प्रियोग करते हैं क्या करते हैं तो ओक्रा का एज ए ट्रैप क्रॉप प्रियोग किया जाता या किया जाता है ट्रैप क्रॉप यानि कि आकरशड़ फसलों के रूप में हम लोग इनका प्रियोग करते हैं तो तोमेटो की यदि बात आए तो आपका कुकुम मर हो सकता है या फिर आपका red marigold का भी प्रियोग हम लोग यहां पर कर सकते हैं किसका red marigold का भी हम लोग यहां पर प्रियोग कर सकते हैं किलियर है इतनी बात किलियर है आगे बढ़ा जाए अगला question पूछा गया the aim of biological control is the keeping of paste population below the किसके नीचे EIL, GEP, ETL या फिर damage boundary बताया गया कि biological control का जो aim होता है वो क्या होता है keeping of paste population below the paste population को किसके below रखना किस stage के किस level के below यानि की नीचे रखना वो होता है आपका EIL या फिर आपका GP, GEP या फिर आपका ETL या फिर आपका damage boundary जैसा कि आपने देखा होगा कुछ इस प्रकार से आपको यह जो structure देख रहा है इसका मतलब क्या होता है देखिए जो सबसे नीचे वाली line होती है इसे हम लोग damage boundary कहते हैं क्या कहते हैं इसे हम लोग damage boundary कहते हैं जो दूसरी वाली लाइन होती है इसे हम लोग ETL कहते है और जो EIL सबसे उपर वाली लाइन होती है उससे हम लोग क्या कहते है ई-I-L कहते हैं तो देखिए क्या बताया गया जब damage boundary damage boundary का मतलब क्या होता है damage boundary का मतलब होता है कि insect का attack हो चुका है लेकि इतना पुरी परकेति त्रूम से टेक नहीं हुआ है कि यहाँ पर हमें कोई एकौनुमिक डैमेज हो सकी तो यहाँ पर हमसी प्रकार के कंट्रॉल को नहीं अपनाते हैं लेकिन जैसे ही जैसे ही ITL पर पहुंचता है कॉनुमिक थ्रेस डिस比較 का कोई कंट्रोल नहीं करते हैं क्योंकि दूआ कि यह उलेज वै लोता है जिससे हमारी क्रॉप बहुत ज्यादा लॉस्तो हो ही चुका होता है अब यदि हम लोग किसी भी कंट्रोल को करते हैं तो उसके लिए भी हमने पैशे की रूपयों की आशकता होती है तो जिस भी मार्केट से हम लोग जिस भी आपके इंसेक्टिसाइड को खरीद करके लाएंगे उसमें भी पैसे जाते हैं तो एक तो डैमेज हमारी क्रॉप ने कर दी दूसरा हम इस स्टेज पर उसको रोक रहे हैं जिससे हमें होना क्या है होना हमें लौस ही है फिर हम केमिकल कंट्रोल का हम लोग वहां पर चिड़का है केमिकल कंट्रोल का प्रयोग करते हैं ताकि जो हमारी क्रॉप है वह क्या हो सके वह आपकी लॉस कॉज ना कर सकते हैं तो इसका राइट आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर होगा इयानि कि बायलोजिकल कंट्रोल का जो मुख देश होता है तो यह होता है कि जो हमारी पेश्ट की पॉपुलेशन है वो ई आई एल यानि की एकॉनमिक इंजरी लेविल तक ना पहुंच ठीक है किलियर है आगे बढ़ा जाए अगरा कुश्चन पूंचा गया विच फटलाइजर अप्लिकेशन रिड्यूस इस दी इ जानकारी के लिए बता दें यदि आप लोग पॉतास का छिड़का या पॉतासिक फटलाइजर का पॉतासिक फटलाइजर को देते हैं का अप्लिकेशन करते हैं तो आपके सुगरकेन के फिल्ड में यदि टौप बोरर का अटेक है तो उसके उसका जो इन्फेस्टेशन है जो रिड्यूस हो जाता कैसा हो जाता है रिड्यूस हो जाता है किलियर है है यहाँ पर अगला कुस्टन पूछा गया which of the following insect is of domestic quarantine important इनवे से किस इंसेक्ट के लिए domestic quarantine important होता है तो देखिए cotton स्केल सेंजोस स्केल कॉफी बोरर कॉफी बेरी वोरर या ओल of दीज तो आपको जानकारी के लिए बताएं इन सभी के लिए domestic quarantine important होता है क्या होता है domestic quarantine सभी के लिए important होता है इनको हम लोग क्या कर देते हैं थोड़ी समय के लिए इनको quarantine करके रखते हैं तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या होगा ऑप्शन डी इस दा राइट आंसर ओल ओफ दीज क्या होगा ओल ओफ दीज ऑप्शन डी इस दा राइट आंसर क्या है यहां पर आप सभी के लिए important information है यदि आप लोग preparation कर रहे हैं National Seed Corporation of India की तो आप सभी के लिए हमारा platform लेकर के आया है इबुक जिन इबुक में आपको टॉपिग वाइज नोट्स प्रवाइड होंगे यानि कि वहां पर टॉपिग वाइज नोट्स दिये होंगे उनको आपको पढ़ना रहेगा अच्छे से पूरा स्लेवस जो भी आपका स्लेव स searching of kechenah s withdraw g April और दिया गया है यह साबania अपको सslेक्टेड on items जादा पड़ने के लिए तो बहुत सारी में कब तक प्ढ़ों गया योगि यदी सलेक्शन लेना चाहते हैं तो सिर्फ इस दो परिए आईए यदि आप उस selected matter को पढ़ते हैं तो आपका selection यहां पर यदि आप भी अपने selection को ensure करना चाहते हैं तो इसे आप लोग purchase कर सकते हैं purchase करने की link आपको वीडियो के description box में मिल जाएगी वहां से आप लोग purchase कर सकते हैं purchase करने के लिए दूसरी आप हमें WhatsApp कर सकते हैं WhatsApp करिएगा और उसका जो WhatsApp नमबर पर message करिएगा वीडियो को description box में WhatsApp नमबर मिल जाएगा उस पर आप लोग हमें WhatsApp कर सकते हैं और जो आप पे करेंगे उसका screenshot बेजिएगा आपको ये PDF form के माध्या में आपको provide करा दी के लिए है आगे बढ़ते हैं यह जो है आपका आज का पूरा complete entomology का यहां पर session complete होता है जितने भी लोग जोड़े आप सभी लोगों को बहुत-बहुत धनवाद लाश्ट तक जोड़े रहने के लिए वीडियो को जादा जादा तर लोगों के साथ कीजिएगा और ज्यादा ज्यादा तर लोगों के पास पहुचा आईएगा और सभी लोगों को बताये कि इफ को nsc और में सी FC के लिए हमारे सबस्क्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि यहां से आने वाली प्रतेग वीडियो की नोटिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें आगे मिलते हैं अगली किसी इनफॉर्मेंटर वीडियो के साथ तब तक के लिए जानवाओ